भारत के हिमाचल प्रांग का शहर धरमशाला उचाई 1250 मूटर और 2000 मूटर के बीच तीनों तरफ कस्बे से घिरा प्राक्रितिक सुंदर्ता से भरपूर चाय के बागार चीव और देवदार के उचे उचे पेर शांती तथा पवित्रता के साथ यहां खड़े दिखाई देते प्रिष्ट भूमी में बर्व से ढकी धौलादार परवच्षिंग्ला इस थान का नैसरगिक सौंदर्य बढ़ाती है वर्ष 1960 से जब से महामहिम दलाई लामा ने अपना अस्थाई मुख्याले यहां बनाया धरमशाला की अंतर राश्रिक खियाती भारत के छोटे लहासा के रूप में बढ़ गए जीवन शैली को सुन्योजित ढंग एवं समस्त अधार भूथ सुविदाओं के साथ जीना एक श्रेष्ट मानव सब्यता में हर नागरिक का मौलिक अधिकार है वक्त के साथ बदलाव एवं विकास मानव जीवन शैली का एक एहम पहलू रहा है प्रतेइक मानव सब्यता में हर नागरिक की सुविदा एवं दुविदा दोनों को ध्यान में रखते हुए एक श्रेष्ट शेहर की परिकल्पना के साथ जो निर्ने लिये गए वो निर्ने एतिहासिक निर्ने कहलाते है हमारे बुजूर्गों के लगाए पौदे, पेड, बन आज हमें जीवन देते हैं छाया देते हैं अता बविश्यन मुख यूजनाये, विकास आत्मक नीतियां एवं निर्ने आने वाली पीडियों के जीवन को सुगम एवं सरल बनाते हैं धरमशाला शहर को नगर निगम बनाया जाना एक एतिहासिक निर्ने है हमारे लिए आज ये सौभाग्य एवं गौरव की बात है कि हम उन ख्षणों के गवाँ बन रहे हैं जो कल को इतिहास में स्वर्ण अक्षणों से लिखे जाएंगे धरमशाला को नगर निगम बनाये जाने का निर्ने एक सम्रिद एवं सकारात्मक सोच का परिनाम है